संभल के सरकारी अस्पताल में मानवता को शर्मसार कर देने वाला मामला सामने आया है। सरकारी अस्पताल में इलाज की उम्मीदों में पहुँचे टीबी के मरीज को कर्मचारियों ने दुत्कार कर भगा दिया। यही नहीं, रोगी गंभीर हालत में अस्पताल के गेट पर इलाज के लिए घंटों सिसकता रहा, लेकिन उसे इलाज नहीं मिला। वहीं जब जानकारी मिलने के बाद मीडिया कर्मी अस्पताल पहुँचे तो डॉक्टरों ने आनन फानन में मरीज का इलाज शुरू कर दिया।
यहाँ कैसे आए थे? हैं? कहाँ रहते हो? बीमारी क्या है? टीबी है। तो यहाँ पे तो डॉक्टर को क्या बताया? अंदर नहीं गए?
हाँ अंदर भैया कोई सुननी है।
अंदर नहीं गए दिखाने के लिए? नहीं सुनी किसी ने?
बहुत ज़्यादा दिए बहुत दवा देते भैया
क्या कह दिया? दवा दी?
दवा दवा
नहीं, दवा मिली नहीं?
अभी नहीं दवा।
आपको बता दें कि हर दिन संभल में सरकारी अस्पताल के कर्मचारियों की लापरवाही के मामले सामने आ रहे हैं। अभी दो दिन पहले ही एंबुलेंस नहीं पहुँचने पर महिला ने सड़क पर ही बच्ची को जन्म दे दिया था। ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि आखिर कब लापरवाह डॉक्टरों और कर्मचारियों पर कार्रवाई होगी। पंजाब केसरी टीवी के लिए संभल से मुजम्मिल दानिश की रिपोर्ट।